Hello friends, welcome to my YouTube channel. Exercise 14.2 से क्वेश्चन नंबर 2 करेंगे। The distance in kilometre of 40 engineers from their residence to their place of work were found as follows. 40 engineers का उनके घर से और उनके काम करने की जो जगह है उसके बीच में जो डिस्टेंस है ना वो ये दिया हुआ है। जैसे पहला इंजीनियर 5 किलोमीटर दूर रहता है अपने काम करने की जगह से, यानी रेजिडेंस और वर्क प्लेस के बीच में जो डिस्टेंस है वो 5 किलोमीटर का है। दूसरे इंजीनियर के लिए 3 किलोमीटर है, तीसरे के लिए 10 किलोमीटर है। तो 40 इंजीनियर्स की पूरी ये इंफॉर्मेशन दे रखी है। Construct a group frequency distribution table. एक ग्रुप्ड frequency distribution table बनाइए with class size 5 for the data given. और क्लास साइज होना चाहिए 5। क्लास साइज होता है जो बीच का जो इंटरवल होता है ना, उसे हम क्लास साइज बोलते हैं, जो गैप होता है। About taking the first interval as 0 to 5, और पहला इंटरवल जो आप लेंगे वो 0 टू 5 लेंगे। 5 not included, जिसके अंदर 5 को इंक्लूड नहीं करना है, क्योंकि 5 जो है ना अपर वैल्यू होती है। यहाँ जो पीछे वाला नंबर होता है ये अपर वैल्यू होती है और ये इंक्लूड नहीं की जाती है। What main features do you observe from this tabular representation? जो टेबुलर रिप्रेजेंटेशन आप बना लेंगे इससे आपको क्या कोई खास चीज़ दिखाई दे रही है, तो वो तो हमें बाद में पता चलेगा। सबसे पहले हम बनाते हैं इसका ग्रुप्ड frequency distribution table. तो आपको 3 बॉक्स बनाने होंगे। पहले में लिखना है आपको डिस्टेंस जो कि किलोमीटर में दे रखा है, बीच में टेली मार्क्स लिखना है। टेली मार्क्स एक तरह का रफ काम होता है, पहले हम टेली मार्क्स के थ्रू अपना सवाल करते हैं, फिर फाइनली वैल्यू यहां से देख के फ्रीक्वेंसी में पुट करते हैं। कैसे यूज करते हैं जब सम करेंगे हम तब पता चलेगा। तो यहां जो हमें सबसे पहला इंटरवल लेना है वो 0 टू 5 लेना है। पहले मैं सारे इंटरवल्स ही लिख लेता हूं। तो डिस्टेंस में मुझे 0 टू 5 ये मेरा पहला इंटरवल हुआ, तो दूसरा 5 टू 10 हो जाएगा क्योंकि 10-10 का लेना है, बीच में जो क्लास साइज है गैप है। फिर 10 से 15 हो जाएगा, फिर 15 से 20 हो जाएगा, फिर 20 से 25 हो जाएगा, फिर 25 से 30 हो जाएगा और 30 से 35 हो जाएगा। और यहाँ उससे कोई ज़्यादा मुझे नंबर दिखाई नहीं दे रहा। चलिए अब शुरू करते हैं इसमें वैल्यूज़ को प्लॉट करना। पहली जो वैल्यू है ये है 5। अब 5 किलोमीटर 0 से 5 के बीच में तो नहीं आएगा क्योंकि यहाँ लिखा हुआ है कि जो अपर वैल्यू है वो इंक्लूड नहीं होगी। तो 5 किलोमीटर आएगा 5 से 10 के बीच में। तो यहाँ पे मैं एक ऐसे डंडा लगा लूँगा और जिस वैल्यू को मैंने एंटर कर दिया उस पर मैं थोड़ा मार्क कर दूंगा ताकि गलती से इसको मैं दोबारा ना पुट कर दूं। फिर है 3, अब 3 आएगा 0 से 5 के बीच में, तो यहाँ पे मैं एक ऐसे लगा लूँगा। फिर 10 है, 10 आएगा 10 से 15 के बीच में, तो यहाँ पे मार्क कर लूँगा और इसे मैं मार्क कर देता हूँ। 20 आएगा 20 से 25 के बीच में, 25 आएगा 25 से 30 के बीच में, 11 आएगा 10 और 15 के बीच में, थर्टीन आएगा टेन और फिफ्टीन के बीच में, सेवन आएगा फाइव और टेन के बीच में, ट्वेल्व आएगा टेन और फिफ्टीन के बीच में, थर्टी वन आएगा थर्टी और थर्टी फाइव के बीच में, नाइनटीन आएगा फिफ्टीन और ट्वेंटी के बीच में, टेन आएगा टेन और फिफ्टीन वाले ग्रुप में। अभी यहाँ पे चार हो चुके हैं, तो चार के बाद जब पांचवा होता है ना तो वहां आप उसको इस तरह से कर देते हैं, ये एक डायगोनल सा बना देते हैं इनके बीच में। तो ये जो पूरा सेट हो जाता है ना, ये पांच का सेट हो जाता है। फिर आता है ट्वेल्व, ट्वेल्व टेन और फिफ्टीन के बीच में ही आएगा और ये थोड़ा सा अलग बनाएंगे हम इससे। फिर सेवनटीन आएगा, सेवनटीन फिफ्टीन और ट्वेंटी के बीच में आएगा, एटीन भी फिफ्टीन ट्वेंटी के बीच में ही आएगा और इलेवन आएगा टेन और फिफ्टीन के बीच में, थर्टी टू आएगा थर्टी और थर्टी फाइव वाले ग्रुप में, फिर सेवनटीन आएगा फिफ्टीन और ट्वेंटी के ग्रुप में और सिक्सटीन आएगा फिफ्टीन और ट्वेंटी वाले ग्रुप में। तो यहाँ चार हो गए ना, तो पाँच के लिए मैं ये वाला मार्क कर दूंगा, तो एक सेट बन गया पाँच का। टू आएगा जीरो से फाइव के बीच में और सेवन आएगा जीरो से फाइव के बीच में, सॉरी सेवन तो फाइव और टेन के बीच में आएगा क्योंकि फाइव से बड़ा है ना और टेन से छोटा है, तो यहाँ आएगा सेवन। और नाइन आएगा फाइव और टेन के बीच में और सेवन आएगा फाइव और टेन के बीच में, तो यहाँ चार हो गया ना, तो पाँच के लिए मैं ये जोड़ दूंगा। एट आएगा फाइव और टेन के बीच में, अब यहाँ पे डंडा डालूंगा। थ्री आएगा जीरो और फाइव वाले ग्रुप में, फाइव आएगा फाइव से टेन वाले ग्रुप में, ट्वेल्व आएगा टेन और फिफ्टीन वाले ग्रुप में और फिफ्टीन आएगा फिफ्टीन से ट्वेंटी वाले ग्रुप में, एटीन आएगा फिफ्टीन से ट्वेंटी के बीच में, ऐसे थ्री आएगा जीरो से फाइव वाले ग्रुप में, ट्वेल्व आएगा टेन से फिफ्टीन वाले ग्रुप में और फोर्टीन आएगा टेन से फिफ्टीन वाले ग्रुप में। तो यहाँ चार हो गया ना, तो पांचवें के लिए मैं ऐसे डायगोनल बना दूंगा। अभी टू, टू आएगा जीरो से फाइव में, तो यहाँ भी चार हो गया, तो यहाँ भी मैं डायगोनल बना दूंगा। नाइन, नाइन आएगा फाइव और टेन के बीच में, सिक्स, सिक्स आएगा फाइव और टेन के बीच में, फिफ्टीन, फिफ्टीन आएगा फिफ्टीन और ट्वेंटी वाले ग्रुप में, क्योंकि फिफ्टीन जो यहाँ पे है ना टेन से फिफ्टीन, तो अपर वैल्यू को यहाँ इंक्लूड नहीं करेंगे, तो फिफ्टीन, फिफ्टीन से ट्वेंटी वाले ग्रुप में आएगा, तो यहाँ पे इसकी वैल्यू मार्क की जाएगी। फिर से फिफ्टीन आ गया, वो भी यहीं आएगा। फिर सेवन आ गया तो फाइव और टेन के बीच में सेवन आएगा, यहाँ चार हो गए हैं तो यहाँ पांचवा ऐसे मार्क किया जाएगा। फिर सिक्स आएगा, सिक्स फाइव और टेन के बीच में आएगा, ये वैल्यू यहाँ आएगी। फिर ट्वेल्व आएगा, ट्वेल्व टेन और फिफ्टीन के बीच में आएगा, तो ये वैल्यू यहाँ आएगी।
तो मैंने ये सारी वैल्यूज को पुट कर लिया है। अभी यहाँ पे मुझे दिख रहा है कि ये 5 है और यहाँ 10 10 और 1 11 हो गया, 10 10 1 11 हो गया और 5 और 4 9 हो गया और यहाँ 1 यहाँ 1 और ये 2 हो गया। तो ये मैंने पहले एक तरह का रफ काम कर लिया। अब मैं अपनी फाइनल वैल्यूज को फ्रीक्वेंसी वाले बॉक्स के अंदर लिख सकता हूँ। तो ये 5 है तो इसकी फ्रीक्वेंसी 5 है, यानी 0 से 5 किलोमीटर के बीच में रहने वाले जो इंजीनियर्स हैं ना वो 5 है। ऐसे ही इस ग्रुप में ये 11 हो गए, यहाँ पे भी 11 हो गए और यहाँ पे ये 9 हो रहे हैं, यहाँ पे 1 है, यहाँ पे 1 है और यहाँ पे ये 2 है। अब ज़रा काउंट करके देखते हैं कि ये टोटल 40 हो गए हैं या नहीं हुए हैं। तो 5 6 7 8 9 10 11 और 9 20 हो गया और ये 2 कैरी 3 और 4 तो 40 आ गए, यानी कि सारी की सारी वैल्यूज ठीक तरह से प्लॉट हुई हैं। तो ये तो हो गया है ग्रुप्ड frequency distribution table. अभी यहाँ जो एक क्वेश्चन पूछा है ना कि what main features do you observe, ऐसा कौन सा खास फीचर है जो आप यहाँ पे ऑब्जर्व कर पा रहे हैं फ्रॉम this tabular representation. तो इस टेबल से आप बहुत सारी चीज़ें रिप्रेजेंट, बहुत सारी चीज़ें ऑब्जर्व कर पा रहे हैं। पहली तो ये कि यहाँ पे 20 से और 30 के बीच में बहुत कम है लोग हैं जो रहते हैं, और जो सबसे ज़्यादा लोग हैं ना वो यहाँ पे हैं 0 से लेके 15 तक, क्योंकि 0 से लेके 15 तक आपके ऑलमोस्ट ये 22 और 5 27 लोग हो गए, यानी आधे से भी ज़्यादा। तो कई तरह की ऑब्जर्वेशंस हैं इसमें से जो आपको दिखाई दे रही होंगी। मैं एक लिख देता हूं जो सबसे ज़्यादा वाली है कि most of the engineers have their work place up to 15 kilometre, यानी ज़्यादातर जो इंजीनियर है ना वो 15 किलोमीटर के डिस्टेंस पर ही रहते हैं फ्रॉम their home. उनका काम करने की जो जगह है, ज़्यादातर इंजीनियर्स की काम करने की जो जगह है वो उनके घर से 15 किलोमीटर के दायरे में ही पड़ती है। तो क्वेश्चन खत्म, इस वीडियो में बस इतना ही। नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।